नमस्कार, जय हिंद। उत्तराखंड स्पेशल के इस सेशन में आपका स्वागत है और इसमें हम उत्तराखंड बजट से रिलेटेड 23-24 के बजट से रिलेटेड टॉप 50 एमसीक्यू डिस्कस करने वाले हैं। उत्तराखंड बजट का थ्योरी सेक्शन अगर आपने नहीं देखा है तो उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, ज़रूर देखें। इजी लैंग्वेज में बहुत कम टाइम में आप उत्तराखंड बजट से रिलेटेड सारे फैक्ट वहाँ पर समझ पाएंगे। तो शुरू कर लेते हैं। पहला प्रश्न आने वाली सभी भर्ती परीक्षाओं के लिए महत्वपूर्ण होने वाला है ये सेशन। सबसे पहला है, उत्तराखंड बजट 2023-24 के अनुसार इस वित्त वर्ष में कुल प्राप्तियां अनुमानित हैं। कितनी कुल प्राप्तियां अनुमानित हैं? सही उत्तर आपका हो जाएगा 76,592.54 करोड़। ऑप्शन नंबर ए इसका सही उत्तर है। अगला देखिए, उत्तराखंड बजट 2023-24 के अनुसार राज्य का राजकोषीय घाटा सकल राज्य घरेलू उत्पाद का कितने प्रतिशत रहने का अनुमान है? तो इस प्रश्न का सही उत्तर है ऑप्शन नंबर सी 2.72% जो है वो राजकोषीय घाटा सकल घरेलू उत्पाद का रहने वाला है। उत्तराखंड बजट 23-24 के अनुसार राज्य का राजस्व घाटा कितना है? तो यहाँ पर अमाउंट में बताना है राजस्व घाटा कितना है। तो सही उत्तर इसका क्या है कि 23-24 में के बजट में कोई राजस्व घाटा अनुमानित नहीं किया गया है। ऑप्शन नंबर डी इसका सही उत्तर हो जाएगा। देखिए, उत्तराखंड बजट 23-24 किसने प्रस्तुत किया? तो बजट हमारा जो प्रस्तुत किया था वो क्या था हमारे प्रेमचंद्र अग्रवाल जी ने। ऑप्शन नंबर सी सही उत्तर है इसका। उत्तराखंड को अग्रणी राज्य बनाने के लिए इस बजट को विशेष रूप से कितने बिंदुओं पर केंद्रित करने का प्रयास किया गया है? तो अग्रणी राज्य बनाने के लिए इस बार मुख्य सात बिंदुओं पर केंद्रित करने का प्रयास किया गया है बजट 2023-24 को, और यह हमने डिटेल में डिस्कस किया है थ्योरी सेक्शन में। उत्तराखंड बजट 23-24 के अनुसार पूंजीगत परिव्यय के कितने प्रतिशत का प्रावधान जलवायु परिवर्तन शमन के लिए किया गया है? जलवायु परिवर्तन शमन के लिए पूंजीगत परिव्यय के कितने प्रतिशत का प्रावधान किया गया है? सही उत्तर है 0.5 प्रतिशत। जी ट्वेंटी सम्मेलन की कितनी संगोष्ठियां उत्तराखंड राज्य में आयोजित की गई? तो जी ट्वेंटी सम्मेलन इस बार उत्तराखंड राज्य में एक संगोष्ठियां हुई और तीन संगोष्ठियां उत्तराखंड राज्य में आयोजित की गई। उत्तराखंड बजट 23-24 के अनुसार राष्ट्रीय पोषण मिशन हेतु कितनी धनराशि का प्रावधान किया गया है? राष्ट्रीय पोषण पोषण मिशन के तहत जो है 42.43 करोड़ रुपए की धनराशि का प्रावधान है। उत्तराखंड बजट 23-24 के अनुसार उच्च शिक्षा विभाग के अंतर्गत अनुसंधान एवं विकास प्रकोष्ठ की स्थापना हेतु कितनी धनराशि का प्रावधान किया गया है? तो अनुसंधान एवं विकास प्रकोष्ठ जो कि उच्च शिक्षा विभाग के अंतर्गत किया जाना है, इसके लिए जो प्रावधान किया गया है दो करोड़ रुपए का किया गया है। उत्तराखंड बजट 23-24 के अनुसार बालिकाओं की शिक्षा प्रोत्साहन साइकिल योजना हेतु वित्तीय वर्ष 23-24 में कितनी धनराशि का प्रावधान किया गया है? तो बालिकाओं की शिक्षा प्रोत्साहन योजना जो कि साइकिल योजना के नाम से जानी जाती है, इसके लिए प्रावधान किया गया है पंद्रह करोड़ रुपए का।
देश की सर्वोच्च सेवाओं में युवा शक्ति को अवसर प्रदान करने के लिए उत्तराखंड सरकार संघ लोक सेवा आयोग, एनडीए, सीडीएस एवं उसके समकक्ष लिखित परीक्षा पास करने वालों को साक्षात्कार की तैयारी के लिए कितने रुपए की वित्तीय धनराशि प्रदान कर रही है? तो इसका सही उत्तर है पचास हज़ार रुपये वित्तीय धनराशि प्रदान की जाएगी अगर कोई एनडीए, सीडीएस वगैरह या संघ लोक सेवा आयोग की मुख्य परीक्षा में प्रतिभाग कर रहा है। मुख्यमंत्री स्वरोजगार योजना हेतु वित्तीय वर्ष तेईस चौबीस में कितनी धनराशि का प्रावधान किया गया है? मुख्यमंत्री स्वरोजगार योजना का प्रावधान है चालीस करोड़ रुपए का। उत्तराखंड बजट तेईस चौबीस के अनुसार समग्र शिक्षा योजना के अंतर्गत कितनी धनराशि का प्रावधान किया गया है? समग्र शिक्षा के अंतर्गत आठ सौ तेरह पॉइंट एट थ्री करोड़ रुपए का प्रावधान किया गया है। बजट दो हज़ार तेईस चौबीस के अनुसार अपवंचित वर्ग के बच्चों को प्रदेश के निजी विद्यालयों में अध्ययन हेतु शिक्षा का अधिकार के तहत समग्र रूप से कितनी धनराशि का प्रावधान किया गया है? इसके लिए प्रावधान किया गया है one six nine point zero four crore रुपए। उत्तराखंड में प्रति आंगनवाड़ी कार्यकर्त्री बहनों को कुल कितना मानदेय दिया जा रहा है? तो आंगनवाड़ी कार्यकर्त्री जो बहनें हैं उनके लिए मानदेय जो है वो नौ हज़ार तीन सौ रुपये है, ऑप्शन नंबर सी। संबल एवं सामर्थ्य किस योजना के अंतर्गत महत्वपूर्ण घटक है? संबल एवं सामर्थ्य वेरी इंपॉर्टेंट है और ये घटक हैं मिशन शक्ति योजना के अंतर्गत। मिशन शक्ति योजना के अंतर्गत ये घटक है संबल एवं सामर्थ्य, तो वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखना है। उत्तराखंड बजट तेईस चौबीस के अनुसार नंदा गौरा योजना के अंतर्गत क्या प्रावधान है? नंदा गौरा योजना के अंतर्गत, यह भी काफ़ी फेमस योजना है नंदा गौरा योजना, तो इसके अंतर्गत प्रावधान है कि पात्र परिवार की जो प्रथम दो बालिकाएं होंगी जन्म के समय ग्यारह हज़ार रुपये तथा अगर बारहवीं उत्तीर्ण वो लड़कियां कर लेती हैं तो इक्यावन हज़ार रुपये की धनराशि उपलब्ध करवाने का प्रावधान है। अगला देखिए, तीलू रौतेली पुरस्कार किस प्रदेश सरकार द्वारा प्रदान किया जाता है? तो तीलू रौतेली उत्तराखंड से संबंधित हो गई। जनजाति शोध संस्थान हेतु कितनी धनराशि का प्रावधान किया गया है? जनजाति शोध संस्थान के लिए प्रावधान किया गया है एक करोड़ रुपए का। भारत सरकार द्वारा संचालित प्रधानमंत्री जन विकास कार्यक्रम योजना का उद्देश्य क्या है? जन विकास कार्यक्रम योजना का उद्देश्य बताना है। ये मेनली अल्पसंख्यक जो बाहुल्य क्षेत्र है उनकी अवस्थापना सुविधाओं का विकास करना इससे संबंधित है। ऑप्शन नंबर ए इसका सही उत्तर हो जाएगा। स्वास्थ्य सेवाओं को आसान बनाने के लिए पायलट प्रोजेक्ट के तहत ड्रोन से दवाएं पहुंचाई गई। तो ड्रोन से दवाएं पहुंचाई गई देहरादून से उत्तरकाशी पायलट प्रोजेक्ट के तहत। अटल आयुष्मान उत्तराखंड योजना के अंतर्गत कितनी धनराशि का प्रावधान किया गया है? अटल आयुष्मान जो उत्तराखंड योजना है इसके तहत जो है चार सौ करोड़ रुपए की धनराशि का प्रावधान है।
निक्षय मित्र योजना में उत्तराखंड राज्य को राष्ट्रीय स्तर पर कौन सा स्थान प्राप्त हुआ है? निक्षय मित्र योजना में उत्तराखंड का स्थान प्राप्त हुआ है दूसरा। उत्तराखंड में कहाँ पर राज्य कैंसर संस्थान स्थापित किया जा रहा है? मोस्ट इम्पोर्टेंट ये क्वेश्चन है आपका कि उत्तराखंड राज्य के किस जगह पर कैंसर संस्थान स्थापित किया जा रहा है? तो कैंसर संस्थान स्थापित किया जा रहा है आपका हल्द्वानी में, ऑप्शन नंबर सी। मानसिक चिकित्सालयों के निर्माण हेतु कितनी धनराशि का प्रावधान किया गया है? मानसिक जो एक तरह से मेंटल हेल्थ से रिलेटेड हॉस्पिटल्स होंगे उनके लिए प्रावधान किया गया है दस करोड़ रुपए का। उत्तराखंड बजट 2023-24 के अनुसार आगामी तीन वर्षों में फसल विशेष आधारित कितनी एरोमा वैलियाँ विकसित करने की कार्य योजना है? तो एरोमा वैलियाँ विकसित की जाएंगी और कितनी की जाएंगी इससे रिलेटेड, तो एरोमा वैलियाँ जो है छः एरोमा वैलियों को विकसित करने का प्रावधान है। एरोमा, अमूमन एरोमा शब्द का जो अर्थ होता है वो सुगंध होता है, यानी सुगंध मेनली जो फ्लावर डेवलपमेंट एक तरह से फूलों की खेती से रिलेटेड वेरियस टाइप के फ्लावर वहाँ पर लगाए जाएंगे, तो ऐसी घाटियाँ विकसित की जाएंगी। उत्तराखंड बजट 2023-24 के अनुसार स्वच्छ भारत मिशन ग्रामीण के अंतर्गत आगामी वित्तीय वर्ष में समग्र रूप से कितनी धनराशि का प्रावधान किया गया है? तो सही उत्तर हो जाएगा 105.43 करोड़ रुपए। आपको ज़रूर कॉपी पेन लेके बैठना चाहिए और ये डेटा आप नोट करके रख सकते हैं। साइंस सिटी एवं विज्ञान केंद्रों की स्थापना हेतु कितनी धनराशि का प्रावधान किया गया है? साइंस सिटी और विज्ञान केंद्रों के लिए प्रावधान किया गया है 26.21 करोड़ रुपए। और टेलीग्राम आप ज्वाइन कर सकते हैं, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, ताकि आप प्रैक्टिस के रूप में ये सेट ज़रूर लगा दें। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आप लोग देख रहे हैं और एक बार आप प्रैक्टिस कर लोगे तो क्वेश्चन आप कंफ्यूज नहीं होंगे इनमें। फरवरी 2023 में प्रथम ग्रामीण विज्ञान कांग्रेस का आयोजन कहाँ किया गया? तो प्रथम ग्रामीण विज्ञान कांग्रेस उत्तराखंड में हुई थी और देहरादून में हुई थी, option number B. Uttarakhand budget 2023-24 में फिल्म परिषद की स्थापना के अंतर्गत आगामी वित्तीय वर्ष में कितनी धनराशि का प्रावधान किया गया है? सही उत्तर है आपका 11 करोड़ रुपए। ग्राम्य विकास महायोजना किस प्रदेश सरकार द्वारा शुरू की गई थी? ग्राम्य विकास महायोजना तो ये शुरू की गई है उत्तराखंड सरकार के द्वारा। वित्तीय वर्ष 2023-24 में बजट में दीनदयाल उपाध्याय ग्रामीण कौशल्य योजना के लिए कितनी धनराशि का प्रावधान किया गया है? वो किया गया है 46.66 करोड़ रुपए। भारत के नेशनल क्राइम रिकॉर्ड ब्यूरो के अनुसार सभी प्रदेश एवं केंद्र शासित प्रदेशों में लूटी या चोरी संपत्ति की बरामदगी में कौन सा राज्य प्रथम स्थान पर रहा है? तो इसमें भी प्रथम स्थान पर उत्तराखंड राज्य रहा है, इसीलिए क्वेश्चन इंपॉर्टेंट हो जाता है। गृह मंत्रालय भारत सरकार द्वारा वर्ष 2022 में देश के टॉप 10 थानों में उत्तराखंड राज्य के जनपद चंपावत के थाना बनबसा को कौन सा स्थान प्राप्त हुआ है?
तो बनबसा को जो है तृतीय स्थान प्राप्त हुआ है। देश के टॉप टेन जो थाने हैं उनमें से तीसरा नंबर जो है बनबसा का है। बनबसा पूछा जा सकता है कहाँ पर स्थित है, तो चंपावत जिले में। उत्तराखंड बजट तेईस चौबीस में जोशीमठ व अन्य स्थानों में भूधसाव व अन्य के अंतर्गत राहत कार्य किए जाने हेतु कितनी धनराशि का प्रावधान किया गया है? तो जोशीमठ से रिलेटेड बर्निंग क्वेश्चन एक पूछा जा सकता है। सही उत्तर इसका है एक हज़ार करोड़ रुपए। उत्तराखंड बजट तेईस चौबीस के अनुसार पुनरीक्षित अनुमान बाईस तेईस में ऋण जीएसडीपी अनुपात में कितने प्रतिशत रहा? तो इसका परसेंटेज जो है ये 28.11 प्रतिशत। उत्तराखंड बजट तेईस चौबीस के अनुसार scheme for special assistance to state for capital investment योजना के अंतर्गत कितनी धनराशि का प्रावधान किया गया है? इसके तहत तेरह सौ करोड़ रुपए का प्रावधान किया गया है। महिला अपराधों की रोकथाम के साथ साथ अपराध घटित होने पर त्वरित एवं प्रभावी कार्यवाही किए जाने हेतु किस राज्य की पुलिस द्वारा गौरा शक्ति योजना के तहत पुलिस ऐप में गौरा शक्ति मॉड्यूल दिया गया है? सही उत्तर इसका है उत्तराखंड पुलिस के द्वारा, ऑप्शन नंबर बी। अटल नवीनीकरण और शहरी परिवर्तन मिशन अमृत के अंतर्गत शहरी परिवारों को मूलभूत सुविधाएं यथा जलापूर्ति, सीवरेज, वर्षा जल निकासी, पार्क निर्माण, परिवहन व्यवस्था आदि उपलब्ध कराई जानी है, इसके अंतर्गत शामिल हैं। सही उत्तर हो जाएगा छः नगर निगम और नैनीताल इसके अंतर्गत शामिल है। बजट 2023-24 के अनुसार स्वच्छ भारत अभियान के अंतर्गत वित्तीय वर्ष तेईस चौबीस हेतु समग्र रूप से कितनी धनराशि का प्रावधान किया गया है? स्वच्छ भारत अभियान से रिलेटेड है तो ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है। सही उत्तर आपका हो जाएगा दो सौ सत्ताईस दशमलव सात जीरो करोड़ रुपए। उत्तराखंड बजट तेईस चौबीस के अनुसार उत्तराखंड के राजस्व में सर्वाधिक योगदान किसका है? तो उत्तराखंड के राजस्व में सबसे ज़्यादा जो योगदान है वो केंद्र सरकार से सहायता अनुदान का है। उत्तराखंड बजट तेईस चौबीस के अनुसार निम्नलिखित में से उत्तराखंड सरकार का सर्वाधिक व्यय किसमें होता है? सबसे ज़्यादा व्यय जो है होता है वेतन, भत्ते, मजदूरी आदि जो अधिष्ठान व्यय होते हैं इनमें सबसे ज़्यादा व्यय होता है उत्तराखंड सरकार का। उत्तराखंड सरकार ने उत्तराखंड को सर्वश्रेष्ठ राज्य बनाने का लक्ष्य किस वर्ष तक रखा है? ये क्वेश्चन भी हम पहले डिस्कस कर चुके हैं और बजट का थ्योरी सेक्शन में भी। इसका सही उत्तर है 2025 तक उत्तराखंड को सर्वश्रेष्ठ राज्य बनाने का प्रयास रहेगा। डेमस्क गुलाब वैली का विकास कहाँ किया जा रहा है? तो डेमस्क गुलाब जो है इसकी वैली, इसका डेवलपमेंट किया जा रहा है चमोली व अल्मोड़ा जिलों में। उत्तराखंड बजट 2023-24 के अनुसार न्यू एजुकेशन पॉलिसी के अंतर्गत पीएम श्री योजना हेतु कितनी धनराशि का प्रावधान किया गया है? पीएम श्री योजना के तहत जो है बयानवे दशमलव सात आठ करोड़ रुपए का प्रावधान किया गया है।
उत्तराखंड बजट तेईस चौबीस के अनुसार अनुसूचित जाति पूर्व दसम कक्षा नौ से दस की छात्रवृत्ति हेतु वित्तीय वर्ष तेईस चौबीस में कितनी धनराशि का प्रावधान किया गया है? तो धनराशि का प्रावधान किया गया है ग्यारह दशमलव छः नौ करोड़ रुपए। उत्तराखंड बजट तेईस चौबीस के अनुसार माध्यमिक विद्यालयों एवं छात्रावासों के निर्माण हेतु नाबार्ड से पूंजीगत मद में कितनी धनराशि का प्रावधान किया गया है? इसके तहत पैंतालीस करोड़ रुपए का प्रावधान किया गया है। अगला देखिए, उत्तराखंड बजट तेईस चौबीस के अनुसार खेल महाकुंभ आयोजित कराने हेतु आगामी वित्तीय वर्ष में कितनी धनराशि का प्रावधान किया गया है? खेल महाकुंभ के लिए पंद्रह करोड़ रुपए का। और अंतिम क्वेश्चन जो आज का है, उत्तराखंड सरकार ने सरकारी सेवाओं में कितना प्रतिशत महिला आरक्षण को सुनिश्चित किया है? तो सरकारी सेवाओं में तीस प्रतिशत महिला आरक्षण को सुनिश्चित किया जा चुका है। बाकायदा इसके लिए एक एक्ट जो है उत्तराखंड सरकार ने पारित किया है। तो कुल मिलाकर ये हमारे top 50 important budget related question हो गए, जो कि आपके लिए आने वाली परीक्षाओं में बहुत हेल्पफुल होंगे। आपको वीडियो कैसा लगा वो कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें और कितने मार्क्स आप इस पेपर में ला पाते हैं वो भी आप कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं। Thanks a lot for listening. मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।